इतना सन्नाटा क्यों है भाई?
इतना सन्नाटा क्यों है भाई? जी हां, CBI के सर्विंग ऑफिसर मनीष कुमार सिन्हा ने सुप्रीम कोर्ट के सामने जो बयान दिया उसको लेकर इस वक्त न्यूज चैनल्स में जिस तरह की खामोशी है उसे लेकर माननीय ए के हंगल भी शर्मिंदा हो जाएं। सबसे पहले तो हम फैक्ट्स पे आते हैं कि उन्होंने क्या-क्या कहा। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सामने, यानी कि एक सिटिंग ब्यूरोक्रेट ने सुप्रीम कोर्ट के सामने कुछ बहुत गंभीर आरोप लगाए हैं। आरोपों की झड़ी कुछ इस तरह से है। सबसे पहली बात वो ये कहते हैं और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल के बारे में कि CBI के विशेष निदेशक Rakesh Asthana की जांच में उन्होंने दखल दिया। बहुत गंभीर आरोप है। दूसरा अहम आरोप वो ये लगा रहे हैं कि उन्हें नागपुर इसलिए ट्रांसफर किया गया क्योंकि वो Rakesh Asthana मामले की जांच कर रहे थे। तीसरी बात, कहीं ना कहीं इस बयान से कटघरे में प्रधानमंत्री कार्यालय, डोभाल खुद और मोदी के कोयला और खदान मंत्री Haribhai Partibhai Chaudary हैं, क्योंकि उन पर तो करोड़ों की रिश्वत लेने का आरोप है। हम सिलसिलेवार तरीके से बगैर ज्ञान दिए सीधे फैक्ट्स आपके सामने रखने वाले हैं। डोभाल किस तरह से मुश्किल में है, यानी कि मोदी के संकट मोचक डोभाल किस तरह से मुश्किल में है। इस मामले की शुरुआत होती है जब मनीष कुमार सिन्हा सुप्रीम कोर्ट के सामने यह जांच करते हैं कि रॉ के विवादित अफसर सामंत गोयल के सर्वेलांस से यह साबित होता है, और इस सर्वेलांस में क्या पता चलता है कि फोन पर बातचीत से यह जाहिर हुआ है कि प्रधानमंत्री कार्यालय ने CBI मामले को मैनेज कर लिया है। और उसी रात हम आपको बताना चाहते हैं कि CBI टीम का तबादला हो गया, तख्ता पलट हो गया, जिसके अंतर्गत Alok Verma को छुट्टी पर भेज दिया गया, Rakesh Asthana ट्रांसफर हो गए। वो तमाम ऑफिसर्स जो Rakesh Asthana मामले की जांच कर रहे थे, किसी को काला पानी, किसी और को कहीं और भेज दिया गया। यही नहीं, सिन्हा का क्या दावा है कि CBI निदेशक Alok Verma ने डोभाल को अस्थाना पर 15 अक्टूबर को एफआईआर दर्ज करने के बाद फिर 17 तारीख को सूचित किया। मनीष कुमार सिन्हा और भी गंभीर दावा करते हैं और वो क्या कहते हैं कि याचिका में सिन्हा का दावा ये कि डोभाल ने एफआईआर की जानकारी अस्थाना को दे दी। तो बहुत गंभीर हमला यहां पर देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पर एक सिटिंग ब्यूरोक्रेट CBI के डीआईजी मनीष कुमार सिन्हा, वो भी किसी पत्रकार को या किसी न्यूज एजेंसी को इंटरव्यू में नहीं दे रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के सामने दे रहे हैं। अस्थाना ने डोभाल से गिरफ्तारी से बचने की अपील की थी, यह भी दावा मनीष कुमार सिन्हा अपने इस सुप्रीम कोर्ट के सामने बयान में देते हैं। अब आगे सिन्हा और भी खतरनाक बातें कहते हैं, उन बातों का दावा करते हैं। वो ये कहते हैं कि Manoj Parsad जो कि मिडलमैन थे मोइन कुरैशी के, उन्होंने जब उन्हें CBI मुख्यालय लाया गया तब उन्होंने कहा कि आपने हिम्मत कैसे की मुझे गिरफ्तार करने की, आप नहीं जानते कि मेरे अजीत डोभाल के साथ संबंध हैं। यानी कि वो Delhi का अंदाजे बयां है ना, तू जानता नहीं मेरा बाप कौन है, तो यहां पर भी वही अंदाजे बयां दिखाई दे रहा है। और मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि Manoj Parsad का बाप यानी कि उनके पिता कौन हैं। उनके पिता हैं दिनेश्वर प्रसाद, जो कि जॉइंट सेक्रेटरी थे रॉ के। और यह बताया जाता है कि दिनेश्वर प्रसाद के बहुत करीबी ताल्लुकात थे अजीत डोभाल के साथ। अब ये जो दावा मनीष कुमार सिन्हा कर रहे हैं, इसमें एक पेंच है। वो ये भी कहते हैं, और इससे मामला और उलझ जाता है, और मैं उनके शब्दों में, क्योंकि ये बात उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सामने कही, उनके शब्दों में, unaware whether the aforementioned facts were duly recorded in the interrogation of Manoj Prasad, जिसका अर्थ यह है कि उन्होंने जो ये दावा किया कि Manoj Parsad ने अपने रिश्तों की धौंस दिखाई इंटेरोगेशन के दौरान, मुझे नहीं मालूम कि यह रिकॉर्ड किया गया है या नहीं किया गया है। अब हमें बताने की आपको जरूरत नहीं कि इस पूरे जांच की जिम्मेदारी मनीष कुमार सिन्हा की थी, तब वो ऐसा कैसे कह सकते हैं कि उनके पास इसका रिकॉर्ड था या नहीं था। अब ये तो बात हुई अजीत डोभाल की। मोदी की दूसरी दिक्कत है कि उनके अपने मंत्री जिन्हें उन्होंने हैंडपिक किया था, उनके अपने सांसद जो कि कोयला और खदान मंत्री हैं Haribhai Partibhai Chaudary, उनके बारे में मनीष कुमार सिन्हा ने सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत ही सनसनीखेज आरोप लगाया है। उन्होंने यह आरोप लगाया है कि शिकायतकर्ता सतीश बाबू सना का दावा कि जून 18 में कोयला मंत्री हरिभाई चौधरी को रिश्वत दी गई, यह रिश्वत करोड़ों की थी। सना के मुताबिक मोदी के मंत्री हरिभाई ने CBI मामले में ministry of personnel, public grievance and pension के जरिए यह दखल दिलाया। यानी कि यहां पर सीधा हमला या सीधी उंगली प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ पहुंचती हुई दिखाई दे रही है, जो प्रधानमंत्री के लिए बहुत मुश्किल पैदा करने वाली बात है। और यह भी कहा गया है कि यह जो रिश्वत का पैसा जो करोड़ों में बताया जा रहा है, यह Ahmedabad में एक विपुल के जरिए हरिभाई तक पहुंचा। और Haribhai Partibhai Chaudary ने इन आरोपों को सिरे से खारिज किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तीसरी मुसीबत, क्योंकि उनके ही अपने लॉ सेक्रेटरी और सीवीसी केवी चौधरी इस मामले में फंसते नजर आ रहे हैं। कम से कम हम अगर मनीष कुमार सिन्हा के इस बयान पर गौर करें तो तो वो क्या दावा कर रहे हैं वो आपको सिलसिलेवार तरीके से हम इन तथ्यों के जरिए बताना चाहेंगे, जो कि उनके सुप्रीम कोर्ट के बयान का हिस्सा है। वो ये कहते हैं कि 11 नवंबर को लॉ सचिव Suresh Chandra ने सना से संपर्क स्थापित किया। CBI की जंग में सीवीसी यानी कि केंद्रीय सतर्कता आयोग के जांच में प्रभावित करने की कोशिश की गई। सिन्हा का यह भी दावा है कि सना ने Suresh Chandra से व्हाट्सएप पर बात की और यह नंबर उन्हें आईएएस अफसर रेखा रानी से मिला।
Suresh Chandra ने इन तमाम आरोपों को खारिज किया है और उन्होंने यह कहा है कि ना मैं सना यानी सतीश सना को ही जानता हूं और ना ही रेखा रानी को। हालांकि रेखा रानी ने Wire को दिए गए अपने प्रतिक्रिया में कहा था कि वो इस मामले को लेकर बात करना चाहेंगे किससे, Suresh Chandra से, और तभी इस मामले पर टिप्पणी करेंगे। तो ऐसे में यह मामला उलझ जाता है। अब जो मुद्दा हम आपके सामने उठाना चाहते हैं वो ये उठाना चाहते हैं कि आपको याद होगा कि कुछ सालों पहले की बात है, आरवीएस मणि, ये एक ब्यूरोक्रेट थे, इन्होंने यह आरोप लगाया था कि किस तरह से CBI ने उन्हें टॉर्चर किया था इशरत जहां केस में और एक खास थ्योरी पर बयान देने का दबाव बनाया था हिंदू टेरर को लेकर। आपको याद होगा तमाम न्यूज चैनल्स में इसको लेकर जबरदस्त डिबेट हुआ था, जबरदस्त डिबेट हुआ था आरवीएस मणि के इस बयान को लेकर। आज आरवीएस मणि कहां है कोई नहीं कहीं जानता। उनकी BJP के साथ नजदीकियां लगातार बढ़ती रही हैं। आरवीएस मणि जो कि एक रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट थे, उनके बयान पर इतना बवाल हुआ था न्यूज चैनल्स में, मगर आज एक सिटिंग ब्यूरोक्रेट, CBI के एक डीआईजी के एक बयान जो कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दिया, पूरी तरह से सन्नाटा है न्यूज चैनल्स में, क्योंकि आरोप देश के तीसरे सबसे ताकतवर व्यक्ति पर लग रहा है। आरोप लग रहा है प्रधानमंत्री कार्यालय पर, आरोप लग रहा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खास मंत्री, खास सांसद Haribhai Partibhai Chaudary पर। तो इस तरह के दोहरे मापदंड वाकई दुखद हैं, वाकई दुखद हैं, क्योंकि अगर खबर इस बात को लेकर की जाएगी कि आरोप किस पर लग रहा है तो यह लोकतंत्र के साथ नाइंसाफी होगी, पत्रकारिता के साथ नाइंसाफी होगी। मगर पिछले चार सालों में पत्रकारिता कहां से कहां पहुंच गई है यह मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। तो आज जो बातें हमने इस प्रस्तुति में पेश की हैं ये पूरी तरह से तथ्यों पर आधारित हैं। एक सिटिंग ब्यूरोक्रेट, एक सिटिंग डीआईजी के तथ्यों पर आधारित हैं जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सामने में रखी। सोचना आपको है।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।